हेलो फ्रेंट्स दिस इस यूर फ्रेंड सेचन पाल आज मैं आपके लिए फिर से एक नई स्टोरी लेकर आया हूँ जिस स्टोरी का नाम है छोटी छोटी बातें बड़ा फर्क डालती है एक्चुल में इनसान के जीवन के अंदर बहुत छोटी छोटी बाते ही होती है जो उसको निखार कर ले जाती है और बहुत छोटी छोटी बाते ही होती है जो उसको पतन की तरफ लेके जाती है तो इसका चूज आपको करना पड़ेगा कि आपको सक्सेस की तरफ जाना है या आपको अपने पतन की तरफ जाना है तो आईए स्टार्ट करते हैं स्टोरी एक आदमी सुभा को समुद्र के किनारे टहला था उसने देखा कि लहरों के साथ सेकड़ो इस्टार मचलियां टरट पर आ जाती है जब लहरें पीछे जाती है तो मचलियां किनारे पर ही रह जाती है और उन में से बहुत सारी मचलियां मर जाती है लहरें उसी समय लोटी थी और स्टार मचलियां अभी जीवित थी लहरें मतलब की लोट जाती थी और कुछ स्टार मचलियां ऐसी होती थी जो जीवित रह जाती थी वह आदमी कुछ कदम आगे बढ़ा और उसने एक मचली उठाई और पानी में फेंक दी वह ऐसा वार वार करता रहा उस आदमी के ठीक पीछे एक और आदमी था जो यह समझ नहीं पा रहा था कि वह क्या कर रहा है वह उसके पास आया और पूछा तुम यह क्या कर रहे हो तो उसने जवाब दिया यह सेकड़ों मचलियां किनारे पर आ जा रही है लेकिन इन में से एक मचलियों को ही उठा कर क्यों फेक रहे हो तो उसने बड़ा सहजिता से कहते बोला कि मैं एक मचलियों को उठा कर इसलिए फेक रहा हूँ क्योंकि मैं सारी मचलियों का जीवन नहीं बचा सकता लेकिन इस एक मचली को तो फर्क पढ़ सकता है न तो हम कौन सा फर्क डाल ला हैं बड़ा या छोटा इससे कोई फर्क नहीं पढ़ता अगर सब लोग थोड़ा फर्क लाएं तो बहुत बड़ा फर्क आपकी लाइफ में पढ़ सकता है आप जिस बिजनिस में हो आप जिस रूटीन में एक फर्क आप लाना स्टार्ट कर देते हैं तो आप बहुत कम समय में आप जब पीछे मुड़के देखेंगे तो आपके अंदर बहुत सारे फर्क, बहुत सारे चेंजे आ चुके होंगे तो my dear friends, मैं आप इस कहानी के माद्यम से यह समझाना चाह रहा हूँ कि हम अपनी आदतों को एक साथ नहीं बदल सकते हम daily एक habit को change करके, daily एक फर्क को बदल कर हम अपने जीवन को change कर सकते हैं तो my dear friends, हमें जीवन को बदलना चाहिए तो हमारी story का यही माद्यम ता, thank you so much, bye bye, take care